चलो नागपूर एक कारिक्रम हम करने वाले हैं जो 10 मार्च को होने वाला है ये कारिक्रम नागपूर में इसलिए हमने प्लान किया है क्योंकि नागपूर एक भूमी है जहां बाबा साब ने दिख्षा ली थी और उन्होंने भगवान बुद्ध के दिये गए आदेशों और निदेशों का पालन करने के लिए आवण किया था चलो नागपूर में जो महिलाए इखटी होंगी वो ऐसी महिलाए है जिनके साथ समाज में हिंसा अत्याचार गैर बराबरी भेदबाव हो रहा है यह महिलाए दली समुदाय से आएंगी यह महिलाए आदीवासी समुदाय से आएंगी मुस्लिम समुदाय से आएंगी सेमलेंगिक महिलाए आएंगी प्रांसजेंडर आएंगे यौन कर्मी आएंगे और ऐसी महिलाए भी आएंगी जो विकलांग है इन सभी महिलाओं ने अपने जीवन में भेदभाव सहन किया है, हिंसा भी सहन किया है और हम चाते हैं कि इस देश को एक ऐसा देश बनाए कि जहाँ पर कोई भी व्यक्ति किसी दूसरी व्यक्ति के साथ भेदभाव ना करे, नफरत ना करे उसके उपर अत्यचार जुल्म ना करे और इसके लिए बहुत जरूरी है कि इन महिलाओं का नेतरत्व, एक मजबूत नेतरत्व खड़ा हो और इस मजबूत नेतरत्व के दौरा नाकपूर की भूमी में हम सवाल उठाएंगे मनुवात पर, सवाल उठाएंगे हिंदूत्व पर, सवाल उठाएंगे ये जो कहा जा रहा है कि भारत एक बिन सम्रदा एक देश है उस पर क्योंकि हम जानते हैं कि अब देश में किस तरह के दंगे, किस तरह की हिंसा हो रही है, देश में नफरत को बढ़ावा दिया जा रहा है, कानून का साशन दिखाए नहीं दे रहा है, लोग डर रहे हैं, लोग अपनी बात रख नहीं रहे हैं, तो हम आवाज उठाएंगे, ह हम संगीत के माध्यम से बात रखेंगे, हम चित्रों के माध्यम से बात रखेंगे, और हम ये भी कहना चाहेंगे, कि अब बहुत हो गया, समय बीता जा रहा है और हम आवाज नहीं उठा रहे हैं, हमें डर के नहीं रहना है, हमें चुप के नहीं रहना है, हमें अपनी आवा की शरुवात है इस शुरुवात में हम हजारों की संक्या में लोगों को आवान कर रहे हैं कि आप आईए हमारे इस आवान में जुडिये हमारे इस इस एत्यासिक कारेक्रम को की नीव को मजबूत करने के लिए अपने अपने द्वारा अनुदान भी करिए अराशी भी का भी स सावित्री भैक फूले जय दिल जय दिल जय दिल सचक सब्सक्ता है